Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन में डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। तो बकरम की लंबाई नापने के लिए बकरम को फोल्ड करके आस्तीन की चौड़ाई के बराबर नाप लेंगे। अब हमारी बकरम की चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। तो फ्रेंड, हमारी बकरम की चौड़ाई छः इंच है। अब हमें बकरम को कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है। अब हम यहाँ से एक बार और फोल्ड करेंगे, फिर इसे एक बार और फोल्ड करेंगे। अब हल्का सा गोल शेप में फ्रेंड हम इसे लाइन अप करेंगे। इस लाइन के नीचे हमें एक और लाइन गोल शेप में लाइन अप करनी है। तो उसके लिए हम एक इंच की लंबाई नापकर यहाँ पे टिक लगा लेंगे। अब दूसरे साइड में भी हम टिक लगा लेंगे। अब हम इसे हल्का सा गोल शेप में लाइन अप कर लेंगे। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे जिस शेप में हमने लाइन अप किया है। तो फ्रेंड, हमने डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। तो फ्रेंड, ये हमारा पहला डिज़ाइन है। अब दूसरा डिज़ाइन की कटिंग करने के लिए हमारा जो गोल शेप में बकरम कटा हुआ है उसके नीचे के साइड से हम यहाँ से कट कर लेंगे, जो कि हमारा बहुत ही ईजिली दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो जाएगा। अब हमें दोनों कपड़े को इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। तो सबसे पहले हम इस वाले डिज़ाइन को बनाएंगे। तो फ्रेंड, हमने इतना एक्स्ट्रा कपड़ा लिया, इसे फोल्ड कर देंगे हम इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारी बकरम की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय कपड़े को हल्का हल्का घुमाते रहें, जिससे आपका सिलाई परफेक्ट शेप में चलेगा और आपके डिज़ाइन में फिनिशिंग भी बहुत अच्छा आएगा। हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद किनारे के साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो जिस शेप में हमारा बकरम का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हमें किनारे के साइड से कपड़े की कटिंग कर लेनी है, लेकिन हमें सिलाई के हल्के से बगल में कटिंग करनी है, सिलाई के ऊपर कटिंग नहीं करनी है।
एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद हमें डिज़ाइन में छोटे छोटे ऐसे कट दे देने हैं, जिससे हमारा बकरम अच्छे से फोल्ड हो जाएगा। तो फ्रेंड, अब हम बकरम को फोल्ड कर लेंगे। इसे फोल्ड करने के बाद फ्रेंड आप इसे इस्त्री कर ले, जिससे आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो फ्रेंड, चौकोर शेप में छोटे छोटे कटे हुए हम ढेर सारे कपड़े लेंगे। इसे आपको इस तरीके से फोल्ड करते हुए डिजाइन के किनारे के साइड में यहाँ पे लगाना है। अब हम इसके ऊपर हल्का सा सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड कपड़े को फोल्ड करके हम एक के नीचे एक लगाते जाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड जो हमारा दूसरे कलर का कपड़ा है, बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम इसी डिज़ाइन के ऊपर के साइड में इस तरीके से लगाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा न्यू स्टाइल में डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर देंगे। तो फ्रेंड हमने एक डिज़ाइन को तैयार कर लिया, अब हम दूसरा डिज़ाइन लेंगे। तो फ्रेंड दूसरे डिज़ाइन में हमने इतना कपड़ा लिया, इसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी सिलाई चलाएंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स सिलाई करते समय कपड़े को हल्का हल्का घुमाते रहें, जिससे आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा और आपके डिज़ाइन पे सिलाई भी परफेक्ट चलेगा। तो फ्रेंड एक साइड में हमने सिलाई चला के इस तरीके से कटिंग कर ली है। बिल्कुल इसी स्टेप में फ्रेंड आपको भी कटिंग कर लेनी है। किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद फ्रेंड अब हमें डिज़ाइन में छोटे छोटे कट दे देने हैं, जिससे हमारा बकरम अच्छे से फोल्ड हो जाएगा। अब हमें फ्रेंड डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है, तो हम इसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे।
इसे प्रॉपर शेप में फ्रेंड फोल्ड करने के लिए हमें कोई भी नोकीला सा चीज़ लेना है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में आ जाएगा। तो ये देखिए, मैंने ये नोकीला सा चीज़ लिया है। इसकी सहायता से मैं यहाँ पे प्रॉपर शेप में डिज़ाइन को बाहर की तरफ ला दूँगी। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद फ्रेंड इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो हमने डिज़ाइन को इस्त्री कर लिया है। अब फ्रेंड जो हमारा ये ऊपर की साइड वाला डिज़ाइन है, हमें उसकी सिलाई करनी है। तो इसकी सिलाई करने के लिए फ्रेंड हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे, इसे यहाँ पे लगाएंगे। अब इसे ऐसे पलट लें। अब जिस शेप में फ्रेंड हमारा बकरम का कटिंग हुआ है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और जिस शेप में हमारा बकरम है बिल्कुल उसी शेप में हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है, लेकिन हमें सिलाई के हल्के से बगल में एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है फ्रेंड। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, बकरम को फोल्ड करके हमें सीधा कर लेना है। तो हम यहाँ से अच्छे से बकरम को फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड इसे हमने फोल्ड कर लिया है। अब इसकी सिलाई किस तरीके से करनी है फ्रेंड वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले जो ऊपर के साइड में हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है हम कट कर लेंगे। जो हमारा दूसरे साइड में भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी भी कटिंग कर लेंगे हम। तो ये देखिए फ्रेंड हमने दोनों साइड में एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर ली है। अब हम एक कपड़े को अंदर करते हुए ऊपर के साइड से दूसरे कपड़े को फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा दोनों कपड़ा ज्वाइंट हो जाएगा। इस तरीके से फ्रेंड आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग के लिए हम इसके ऊपर एक और सिलाई चला लेंगे। पहले वाली सिलाई के बगल में एक और सीधी सिलाई चला लेनी है फ्रेंड। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड हमें दोनों डिजाइन को ज्वाइंट करना है। ये वाला डिजाइन ले लेते हैं। अब दोनों डिजाइन को हमें कुछ इस तरीके से लगाना है। यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे और जो हमारा नोखीला नोखीला सा डिजाइन है हम उसे सुई धागा के मदद से दूसरे वाले डिजाइन में ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दोनों डिजाइन को ज्वाइंट कर लिया है। अब फ्रेंड हम क्या करेंगे, आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े को हम यहाँ पे लगाएंगे फोल्ड करके। यहाँ पे लगाने के बाद इसके ऊपर हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग के लिए हम इसके ऊपर एक और सिलाई चला देंगे, जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठा रहेगा और कहीं भी सिकुड़न नहीं आएगा। अब हम यहाँ से धागे को कट कर देंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड जो हमारा एक्स्ट्रा डिजाइन है उसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा डिजाइन की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड हमारा डिजाइन बनके कंप्लीट हो चला है। तो फ्रेंड आपको हमारा डिजाइन कैसा लगा कमेंट में बताना ना भूलें। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।